बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ आज का जो डॉलर का और riyal का रेट है यार, वो शेयर करने से पहले यही बात शेयर कर ले कि पाकिस्तान में भाई कुछ पता ही नहीं है चेहरा किस तरफ है और पाँव किस तरफ है। क्या बात कर रहा हूँ, लाइट बार बार हमारे इलाके में तो तंग कर, और नेट की सर्विस भाई रात से बंद पड़ी हुई है। मेरे व्हाट्सएप के ऊपर अभी ये वीडियो कैसे अपलोड कर रहा हूँ मैं, यकीन माने एक वायरलेस लगी हुई है वाईफाई किसी दोस्त के घर, तो वहां पर जाकर वीडियो ये अपलोड आपके साथ मैंने की है, बहुत मुश्किल से हुई है जो आप अभी देख रहे हैं। अच्छा, बात यह है जी कि ये मैं आपको रेट भी बता देता हूँ साथ में, और यकीन कीजिए कि आज जो डॉलर में मैंने देखा कि फर्स्ट टाइम मैं न्यूज़ सुन रहा था पाँच रुपए बढ़ा, और स्टेट बैंक किधर रुका भाई कुछ पता नहीं है, क्यों नेट ही नहीं है, रात से नेट ही नहीं चल रहा है। अगर riyal rate की मुतालिक बात करें तो आज का जो पाकिस्तान के लिए एक्सचेंज रेट आज का हो चुका है वो भाई अठहत्तर रुपए के करीब पहुंच चुका है जी। आपने थंबनेल में भी जैसे पढ़ लिया होगा, अस्सी के करीब पे riyal पहुंच चुका है, अठहत्तर के करीब पहुंच चुका है, यानी कि हो सकता है जो आज की सूरत रखी और कल भी यही सूरत रखी तो अस्सी हो जाए कल। अगर इंडिया की बात करें इक्कीस एंड बांग्लादेश टका अट्ठाईस प्लस में है। मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से आपको बता दूं मैं, बैंक जजीरा फौरी बैंक की बात करेंगे, इनका आज का रेट पचहत्तर रुपए पैंसठ पैसे हो चुका है, कल इसमें मजीद बेहतरी होगी, ठीक है जी। और इनकी दस सत्रह पच्चीस riyal फीस होती है। अगर एस टी सी पे की बात करें तो इनका रेट आज का पचहत्तर रुपए सत्तर पैसे और दस सत्रह तेईस riyal इनकी भी फीस होती है, और कल इसमें मजीद बेहतरी होगी। अगर राजी बैंक की बात करें तहवील राजी की, तो इनका आज का रेट पचहत्तर रुपए पचहत्तर पैसे और दस सत्रह पच्चीस riyal फीस के साथ। और यकीन माने यकीन माने झूठ वाली बात नहीं है, कल मैं एक भाई को मिला हूँ, वो मुझे बोल रहा था कि मैं जा रहा हूँ दुबई, दुबई के वाए Saudi Arabia, और riyal नहीं मिल रहे हैं यार मुझे कहीं से, ये पाकिस्तान में riyal नहीं मिल रहे हैं। लोगों ने भाई छुपा ली, लोगों को पता है ये महंगे होने वाले हैं जो सूरत हाल मुल्क की इस वक्त हो रही है। आगे बात करें वेस्टर्न यूनियन की तो पचहत्तर रुपये पचपन पैसे आज का रेट और तेईस सत्रह एंड पच्चीस सॉरी तेईस सत्रह दस riyal इनकी फीस होती है। मनीग्राम की बात करें तो आपको छिहत्तर रुपये दो पैसे, मनीग्राम छिहत्तर रुपये दो पैसे पर पहुंच चुका है और दस सत्रह एंड तेईस riyal फीस के साथ। और अगर बात करें टेली मनी यानी कि ए एन बी बैंक की, तो इनका रेट आज का पचहत्तर रुपये सिक्सटी एट पैसे, दस सत्रह और पच्चीस riyal इनकी भी फीस होती है। इंजाज बैंक की बात करें तो पचहत्तर रुपये पचानवे पैसे, छिहत्तर रुपए के करीब इंजाज बैंक का भी रेट हो चुका है, दस सत्रह और पच्चीस riyal फीस के साथ। और अगर क्विक पे की बात करें तो क्विक पे का आज का रेट पचहत्तर रुपए बयासी पैसे और दस सत्रह तेईस riyal फीस है। ओवरऑल आने वाले दो चार एक हफ्ता में ये मजीद बढ़ेगा और अस्सी रुपए क्रॉस कर जाएगा। अभी ऊपर दो चार पांच कितने होते हैं ये तो भाई दो तीन दिनों में ही निचोड़ निकल जाएगा।